दोस्तों, data analyst एक ऐसा करियर पाथ है जिसमें आपको कोई कोडिंग बैकग्राउंड या कंप्यूटर साइंस डिग्री की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे ये तीन महीने में सारी स्किल्स सीख सकते हो। इस वीडियो में मैं पूरा आपको Roadmap बताऊंगा जिसमें टेक्निकल स्किल्स और कोर स्किल्स हम दोनों को कवर करेंगे। मैंने सारे फ्री रिसोर्सेस इंक्लूड किए हैं, आप घर बैठे स्टडी कर सकते हो। आपको चार घंटे हर रोज स्पेंड करने हैं, जिसमें से तीन घंटे टेक्निकल स्किल्स और एक घंटा कोर स्किल में आप लगाओगे। तीन महीने में जो लास्ट के दो वीक्स है उसमें मैं आपको resume preparation और interview preparation में भी हेल्प करूंगा। ये Roadmap फॉलो करके कई लोगों को जॉब भी मिल चुकी है, तो ये वीडियो कोई clickbait नहीं है, this is all real advice. तो शुरू करते हैं। पहले दो वीक आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और बिजनेस मैथ स्टेटिस्टिक्स में आपको गुजारने हैं। आपको लगता होगा कि एक्सेल तो पुराना टूल है, लेकिन रियलिटी ये है कि डेटा इंडस्ट्री में जब स्मॉल स्केल डेटा सेट होता है तो एनालिसिस के लिए लोग एक्सेल को ही प्रेफर करते हैं। आप कोई भी जॉब डिस्क्रिप्शन देख लीजिए Linkedin जॉब्स वगैरह पे, आपको पता चलेगा कि बहुत सारी data analyst जॉब में एक्सेल की ज़रूरत होती ही है। अब एक्सेल तो बहुत बड़ा फील्ड है, उसमें सब कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है। मैंने ये एक PDF डॉक्यूमेंट बनाया है जिसमें पूरा Roadmap और स्टडी प्लान दिया हुआ है। तो एक्सेल में सिर्फ आपको इतने सारे बेसिक फॉर्मूला और इतने एडवांस फॉर्मूला सीखने हैं। पिवोट टेबल भी एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है जो आपको सीखना है। उसके अलावा बेसिक चार्टिंग, फिल्टर और सॉर्टिंग, तो मतलब बेसिक ही एक्सेल सीखना है आपको। अपना टाइम वीबीए मैक्रो सीखने में वेस्ट नहीं करना है। लोग अगर बोलेंगे ना तो मत मानो, क्योंकि वीबीए मैक्रो वगैरह डाई होते जा रहे हैं। ओके, मेरे को खुद को बारह साल इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है। मैं यहाँ पे न्यूयॉर्क के नज़दीक में रहता हूँ, ब्लूमबर्ग में काम किया है। मेरे बहुत सारे लोग मेरे को जानते हैं डेटा इंडस्ट्री में। तो मैं ये आपको एक सच बात बता रहा हूँ कि वीबीए और मैक्रो में टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करो। अब एक्सेल में मैंने इतने सारे टॉपिक बताए तो आप पूछोगे भैया सीखे कहाँ से? उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आप इस लिंक पे क्लिक करोगे ना तो आपको गूगल की एक टेम्पलेट लाइब्रेरी मिलेगी। आपका गूगल का अकाउंट होगा, ठीक है, तो आप docs dot google dot com में जाओगे तो बहुत सारे ऐसे रेडीमेड टेम्पलेट्स होता है, जिसमें मैंने ये मंथली बजट वाला टेम्पलेट है ना यहाँ पे ओपन किया है। तो आपका अपना घर है, आपके अपने खर्चे है, राइट, तो वो सब आप यहाँ पे मेंटेन करना चालू करो कि चलो भाई ये डेट है, मेरा पाँच सौ रुपये का बिजली का बिल आ गया, या तो फिर मेरी जो इनकम है इतने रुपये मैंने कमा लिए, वो सब आप इस फाइल में डालना शुरू करो, ठीक है। अब ये फाइल में बहुत सारे फॉर्मूलाज वगैरह सेट है, तो आप देखो समरी में जाके देखोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे, देखा ये एक्सेल का फॉर्मूला है, ये फॉर्मूलाज आपको सीखने हैं। यहाँ पे देख लो if error, ठीक है, यहाँ पे देख लो।
देखो यहाँ पे स्पार्क लाइन बनाई है, विजुअलाइजेशन कैसे बनाते हैं, इसका एक फॉर्मूला है। तो ये सब आप फॉर्मूला सीखोगे तो आपको अपना एक्सेल का नॉलेज पक्का होगा। देखो ये बेसिक फॉर्मूला सम होता है, ठीक है। तो मैं ये आपको एक्सरसाइज इसलिए दे रहा हूं कि आप खुद के एक्सपेंसेस जब मेंटेन करना चालू करोगे और फॉर्मूलाज का स्टडी करोगे तो आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग आएगी कि एक्सेल को as a data analytics tool कैसे यूज कर सकते हैं। दूसरी एक शीट है एनुअल बजट वाली, जहां पे तो बहुत ही डिटेल में आप कैटेगरी वाइज मेंटेन कर सकते हो कि भैया मेरे चलो बच्चे हैं उनकी एक्टिविटी का कितना खर्चा हुआ जनवरी फरवरी मार्च वगैरह में, एजुकेशन का कितना, एंटरटेनमेंट का वगैरह वगैरह वगैरह, इनकम का यहाँ पे मेंटेन करो। उसके बाद में ये समरी में है ना, आपको इनकम एक्सपेंसेस आपकी मंथ वाइज यहाँ पे दिखाया देगा और यहाँ पे अच्छा सा वो चार्ट प्लॉट करेगा। इस फाइल में आप अपने हिसाब से चेंजेस करो, आपकी अपनी जो नीड है उसके हिसाब से। लेट्स से आप पाई चार्ट एक डाल दो जिसमें आपका खर्चे का ब्रेकडाउन हो कि इतना बिजली का बिल है, इतना घर का रेंट है, इतना you know सब्जियों का खर्चा है। वो एक पाई चार्ट आप बना लोगे इसी फाइल में, तो आपको एक तो एक यूजफुल टूल बना ले लेंगे आप जो आपको यूजफुल होगा, और साथ साथ में आप एक्सेल सीख भी जाओगे। मैंने ये फाइल में एक तीसरा रिसोर्स बोला है, चंदू करके एक बंदा है, उसकी यूट्यूब चैनल काफी अच्छी है, इस पे आ जाके आप एक्सेल सीख सकते हो। वैसे एक्सेल सीखने के लिए बहुत सारे रिसोर्सेज है दुनिया में, तो आप ये सब सीखो, लेकिन इतना ध्यान रखो कि आपको सिर्फ इतना ही सीखना है, नहीं तो है ना एक्सेल बहुत बड़ा है, आप डूब जाओगे। आपको अपनी लाइफ का छह महीना एक्सेल में वेस्ट नहीं करना है, दो वीक बस सीखो, बहुत है। एक्सेल सीखने के बाद आपको बिजनेस मैथ एंड स्टेटिस्टिक्स, या तो फिर समझ लो पैरेलल में आपको बिजनेस मैथ और स्टेटिस्टिक्स सीखना है। अब इसमें बेसिक मैं क्वेश्चन पूछूं, परसेंटेज, चलो एप्पल कंपनी है, ओके, या तो फिर आपका सैलरी ले लो, आपका सैलरी पचास हजार था, अभी अभी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री आ गए, चलो इंक्रीमेंट होके साठ हजार हो गया, तो आपको कितना परसेंट हाइक मिला? मैं अगर ये क्वेश्चन पूछूं तो आपको इमीडिएटली आना चाहिए। एक डेटा एनालिस्ट को इमीडिएटली क्विकली पता होना चाहिए कि कितना परसेंट हुआ। भैया ट्वेंटी परसेंट हुआ। क्यों? क्योंकि फिफ्टी पे अगर सिक्सटी पे जाओगे तो दस का आपको इंक्रीमेंट मिला, तो दस को आप फिफ्टी के बेस पे अगर परसेंटेज गिनोगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट। तो इस हिसाब से आपको अपना जो है बेसिक जैसे growth decline, you know Apple company, चलो टाटा मोटर्स का रेवेन्यू लास्ट क्वार्टर में इतना था, इस क्वार्टर में इतना है, तो कितना परसेंटेज ग्रो हुआ? ये बहुत बेसिक वार्म अप क्वेश्चन होता है डेटा एनालिस्ट इंटरव्यू में। दूसरा क्वेश्चन लोग पूछते हैं कि चलो भैया ये सब कंपनीज है जो फोन बेचती है, ठीक है, आईफोन ने चालीस बिलियन के फोन बेचे, सैमसंग ने इतने बेचे, इतने बेचे, तो अभी आईफोन का मार्केट शेयर कितना है?
आपको ये इमीडिएटली आना चाहिए। तो अब ये कैसे कैलकुलेट करेगा? तो मैं आपको एक एक्सेल फ़ाइल खोल के दिखा देता हूँ। एक्सेल बहुत पावरफुल है बाय द वे. देखो सब मैंने यहाँ पे लिख दिए, ओके, उसके इंडिविजुअल नंबर्स। बाद में यहाँ पे देखो ये फॉर्मूला देखो, टोटल सम वाला फॉर्मूला है। मार्केट शेयर क्या होता है कि चलो आईफोन का मार्केट शेयर मतलब उसका जो भी सेल्स है डिवाइड बाय टोटल। देखो यहाँ पे B three divide by total. By the way यहाँ पे देखो आप टोटल से ऐसे लेबल भी लगा सकते हो। तो 42% हो गया आईफोन का और गूगल पिक्सल का हो गया 5% एटसेट्रा। तो ऐसे बेसिक बेसिक जो मैथ के फंडे हैं ना वो आपको आने चाहिए। स्टेटिस्टिक्स में आपको अगेन बहुत डीप नहीं जाना है। Mean, median, standard deviation, bell curve, percentage इतना आ गया तो बहुत बहुत मोर देन इनफ है। इसके लिए कुछ रिसोर्सेज है जैसे खान एकेडमी। खान एकेडमी बहुत सारी अच्छी वेबसाइट है, फ्री में है। उस पर मैंने ये कोर्स की लिंक दी है, जैसे ये ये कोर्स हो गया। चलो भैया मीनिंग ऑफ परसेंटेज, भाई परसेंटेज क्या होता है, तो ये बंदा है ना ऐसे विजुअल रिप्रेजेंट करके बहुत अच्छा समझाता है कि चलो इतने सारे बॉक्स है तो ट्वेंटी परसेंट बॉक्स को आप वो मार्क करो। तो इसके वीडियो देख के आपको बहुत अच्छी सिंपल अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में। Math is fun dot com भी एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट है। ये लोग बहुत ही ब्यूटीफुल एकदम दिमाग में उतार देते हैं। तो आप कोई भी आपको टॉपिक पे सर्च करना है तो इस पे जाके सर्च कर लो और वो सीख लो। यूट्यूब मेरी जो चैनल है ना कोड बेसिक्स, उस पे मैं फ्यूचर में ये सारे बेसिक फंडे वाले प्लेलिस्ट भी लाने वाला हूँ, तो आप चेक करते रहिएगा। जब भी आएगा तो मैं ये PDF फाइल अपडेट कर दूंगा। अब दो वीक ये सब स्टडी करने के बाद आपको मैं असाइनमेंट दे रहा हूँ। असाइनमेंट ये है, आपको अपनी first of all budget sheet बनानी है। जो पहले ये मंथली बजट शीट बनाई थी ना, आप उसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन करके आप खुद की एक बजट शीट बना लो। तो दो वीक के बाद आपकी एक बजट शीट होनी चाहिए जिसमें आपके घर के फाइनेंसेस के सारे नंबर होना चाहिए। ये असाइनमेंट नंबर वन है। दूसरा असाइनमेंट है Linkedin में आपको प्रोफाइल बनाना है। data analyst का जब लोग स्किल सीखते हैं ना तो क्या करते हैं पता है, वो टेक्निकल लर्निंग में ही अपना टाइम स्पेंड करते रहते हैं। सॉफ्ट स्किल, Linkedin, ये सब सारी चीजें भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसीलिए देखो मैंने ये डायग्राम बताया ना, उसमें मैं ये चार जो स्किल है ना उसको कोर स्किल बोलता हूँ। अब Linkedin मतलब कम्युनिकेशन में आता है, आपको Linkedin पे जाके कम्युनिकेट करना है, ठीक है। ये चार स्किल कोर स्किल नहीं है ना, तो ये जो टूल स्किल्स है उसके सराउंडिंग में उसका कोई फायदा ही नहीं है। तो मेरे हिसाब से तो कोर स्किल ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप Linkedin पे भैया एक अच्छी प्रोफाइल बना दो जिसमें एक क्लियर फोटो आप रखो।
कुछ लोगों को मैंने देखा, एक बंदे ने तो क्या किया था, अपने आधार कार्ड का वो पिक्चर Linkedin में लगा दिया था। अरे यार अब ये क्या बात हुई यार, आजकल इतने अच्छे फोन आते हैं तो आपके फ्रेंड के बोलो कि अच्छा सा एक बहुत ही क्लियर प्रोफेशनल लुकिंग फोटो ले और अपलोड करे। आप अपना टैग भी सही से रख सकते हो, राइट, ओपन टू वर्क वो सब आता है, आपने देखा होगा Linkedin में। तो एक अच्छी प्रोफाइल बना दो भाई, ये बनाने में आपको बहुत टाइम नहीं जाएगा, ठीक है। तो दो वीक के बाद आपको मैं ये दो असाइनमेंट दे रहा हूँ, ये असाइनमेंट आपको फिनिश करने हैं। Linkedin पे प्रोफाइल में क्या-क्या डालना है उसके लिए बहुत सारा मटेरियल ऑनलाइन मिल जाएगा। मैं भी कुछ वर्कशॉप वगैरह करने वाला हूँ, बट एनीवेज मुझे पता है आप स्मार्ट हो, आप इतना तो कर लोगे, ये कोई बड़ा रॉकेट साइंस है नहीं। आपको week three four five B I tool either Power BI या तो टैबलू सीखने में स्पेंड करना है। आपको दोनों नहीं सीखने, सिर्फ एक सीखना है। कोई भी data analyst जॉब के लिए बीआई टूल जो होता है ना आजकल, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट बन चुका है। तो इसके बिना तो आई डोंट थिंक कुछ होगा आपका। तो पावर बीआई सीखने के लिए मैं आपको दो ट्रैक दे रहा हूं, track A, track B. Track A में हम क्या करेंगे कि मैंने अपनी चैनल पे तीन प्रोजेक्ट डाले हैं, सिर्फ आप प्रोजेक्ट करो, आपको कुछ और सीखने की जरूरत नहीं। आप ये तीन प्रोजेक्ट कर जाओगे तो बहुत अच्छा खासा आपको पावर बीआई आ जाएगा। पहला प्रोजेक्ट है चलो सेल्स इनसाइट का। इस प्रोजेक्ट में हमने end to end project execution किया था। मेरा फ्रेंड है, मेरा को फाउंडर हेमन वाडिवेल, उसने यूरोप में छः सात साल काम किया है as a data analyst manager था, वो एक पूरी टीम लीड करता था। तो मैंने उसके साथ मिलके ये प्रोजेक्ट बनाया है। तो ये first of all real project है, मतलब इंडस्ट्री में ऐसे प्रोजेक्ट का एग्जीक्यूशन होता है। तो सिर्फ मैं ऐसा नहीं सिखा रहा हूँ कि पावर बीआई में विजुअलाइजेशन के लिए यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करो, मैं एंड टू एंड समझा रहा हूँ कि प्रॉब्लम स्टेटमेंट को लेके उसको डेटा डिस्कवरी कैसा होता है, बाद में एसक्यूएल का यूज करके आप एनालिसिस कैसे करते हो, डेटा क्लीनिंग ईटीएल कैसे होता है, स्टेक होल्डर का feedback, you know end to end जो इंडस्ट्री में कंपनी में जैसे प्रोजेक्ट होते हैं ना, वैसा किया है। सारा डेटा सर सब फ्री में, भाई ये तो बहुत ही वैल्यूएबल एसेट है, सब फ्री में। बाय द वे ये प्रोजेक्ट का यूज करके कुछ लोगों को जॉब भी मिल चुकी है। ओके, मेरे पास टेस्टिमोनियल उसके पड़े हैं, आ, मैं दिखा देता हूँ आपको। देखो मैं कुछ टेस्टिमोनियल दिखा रहा हूँ कि ये, ये करके कुछ लोगों को जॉब भी मिली है। तो ये, ये एक तो इसने तो थैंक यू ही बोला है सिर्फ। अब देखो इसने बोला है टैबलू, बाय द वे ये मेरा टैबलू में भी ये प्रोजेक्ट है, Tableau sales insight project help me in getting a job. ठीक है, देखो इसको Power BI as a developer job मिल गई। तो सिर्फ ये प्रोजेक्ट करके लोगों को जॉब मिली है। तो आप ये प्रोजेक्ट कर लीजिए। उसके बाद में पर्सनल फाइनेंस वाला, जो हमने पर्सनल फाइनेंस बात की ना, आपके खर्चे वगैरह मेंटेन करने एक्सेल में, तो वो एक्सेल को बाद में आप पावर बीआई में इंपोर्ट कर सकते हो और ऐसा एक डैशबोर्ड बना सकते हो कि जिसमें आपके मंथली एक्सपेंसेस, आपका कितना सेविंग हो रहा है, ब्रेकडाउन कहाँ पे कितना खर्चा हो रहा है, ये सब आप पावर बीआई में बना सकते हो। सब फ्री है, पावर बीआई डाउनलोड करो फ्री में, यूट्यूब का वीडियो भी फ्री है, डेटा सेट भी फ्री है, सब फ्री में ले जाओ। तीसरा प्रोजेक्ट है एचआर data analytics का प्रोजेक्ट। अब ये प्रोजेक्ट भी एंड टू एंड प्रोजेक्ट है। इसमें जो डेटा सेट यूज किया है एचआर का, वो रियल डेटा सेट है। मेरी खुद की एक सॉफ्टवेयर और data analytics की कंपनी है गुजरात इंडिया में, 70 लोग काम करते हैं उसमें, एटलिक टेक्नोलॉजीज, आप गूगल कर लो। तो मैंने अपनी कंपनी ही के एचआर को इनवाइट किया था ये वीडियो के लिए, और यहाँ पे हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन डेटा है उसको थोड़ा ऑब्वियसली थोड़ा ईमेल वगैरह हमने मास्क कर दिया था, बट अदर देन दैट पूरा डेटा सेट रियल है। और इसको भी हमने पूरा डैशबोर्ड वैशबोर्ड बनाया था, मैं दिखा देता हूँ। मेरा फ्रेंड है, देखो यहाँ पे जो है ना हेमानंद, ये मैं बोल रहा हूँ उसको यूरोप में छः साल का एक्सपीरियंस है। तो ये पूरा प्रोजेक्ट अगेन, ये ये सारे प्रोजेक्ट्स रियल है भाई, नो BS, ओके, ऐसा कोई डमी टॉय नहीं है, ये रियल प्रोजेक्ट है। फ्री में आप पढ़ लो, बहुत अच्छा स्किल मिलेगा। अब ट्रैक बी जो है उसमें पहले तो आपको सेल्स इनसाइट प्रोजेक्ट ही करना है, ठीक है। आपको बाय the way समझ में आ रहा होगा राइट, आपको ट्रैक ए करना है या ट्रैक बी करना है, दोनों नहीं करना है। अब ट्रैक बी में डिफरेंस क्या है मैं बताता हूं। देखो आप फ्री में तो एक कर लोगे, ठीक है। अब मेरा एक पावर बीआई का कोर्स है, बहुत ही अफोर्डेबल कोर्स है। तो आपको ये लगता होगा कि आप फ्री में कुछ पढ़ाई कर रहे हो, तो वो एक्चुअली एक्चुअली फ्री नहीं होता है। बिकॉज जब मैं पाँच घंटे यूट्यूब पे सारे वीडियो वगैरह देखता हूँ, सर्च करता हूँ इंफॉर्मेशन को, तो मेरा टाइम तो जा रहा है ना। टाइम की एक वैल्यू होती है। सक्सेसफुल पीपल होते हैं ना, वो टाइम की बहुत अच्छी वैल्यू निकालते हैं कि मेरा एक घंटा इज इक्वल टू पचास हजार रुपए। तो आपके भी टाइम की वैल्यू आपको शायद यकीन हो ना हो, आपके टाइम की एक वैल्यू है। तो अगर आप ये सारे प्रोजेक्ट करने में अगर आप छः सात घंटे स्पेंड कर रहे हो वर्सेस मैं आपको ऐसा बोलूँ कि सेम चीज़ ये कोर्स करने से आप कम टाइम में सीख सकते हो, प्लस इसकी जो क्वालिटी है ना वो मच बेटर है इन सबसे। ये प्रोजेक्ट भी अच्छे ही है, मैंने बताया ये प्रोजेक्ट करके किसी को तो जॉब भी लग गई, लेकिन इस जो कोर्स है इसकी क्वालिटी टेन टाइम्स बेटर है। और ये तो एकदम प्रोफेशनल डेटा सेट यूज किया है, 1.4 मिलियन रिकॉर्ड्स है इसमें। और इसमें हमने जो भी बनाया है डैशबोर्ड वो तो मल्टी बिलियन डॉलर कंपनी कैसे करती है इस तरीके से एग्जीक्यूट किया है। इसमें सारी resume, interview tips, deployment, बहुत सारे एडवांस टॉपिक्स हमने कवर किए हैं। तो आपको अगर लगता है कि You know ये ये कैसी बात होगी पता है कि आप चलो कश्मीर घूमने जा रहे हो ओके और कश्मीर में आप कश्मीर, ऋषिकेश अलग अलग जगह में घूमने जा रहे हो, आपने कभी गया नहीं है तो आप गूगल मैप का यूज़ करके खुद ढूंढ ढूंढ के जा रहे हो। वर्सेस अगर आपके पास कोई गाइड है, गाइड थोड़े पैसे चार्ज करता है, लेकिन आपको है ना, वो आपका टाइम बचा देता है, मेंटल पीस हो जाती है। तो paid course versus free video का यही फंडा है। फ्री कोर्स में आपको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ा टाइम ज़्यादा जाता है। पेड में यार आप थोड़ा बहुत पैसे खर्च कर लो और आपका बहुत काम इजी हो जाएगा। अब टैबलू आता है तो आइदर आपको पावर बीआई सीखना है या टैबलू सीखना है। क्वेश्चन ये आता है कि मैं सीखूं क्या पावर बीआई टैबलू? मेरे को कोई भी पर्सन आके क्वेश्चन पूछता है ना तो मैं सीधे पावर बीआई बोलता हूँ। टैबलू आई थिंक मेरे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से टैबलू में टाइम खराब नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखो ये गार्टनर करके बहुत बड़ी कंपनी है जो रिसर्च करती है। उन्होंने जब बीआई टूल का रिसर्च किया तो उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट जो है ना उसको नंबर वन रैंक दी और टैबलू कम्स एट सेकंड। और आजकल कोई भी कंपनी होगी जो माइक्रोसॉफ्ट यूज करती है, राइट, बहुत सारी कंपनीज है ना माइक्रोसॉफ्ट के Office, SharePoint, OneDrive, Azure, पूरा इकोसिस्टम यूज करती है। तो उसको पावर बीआई ऑन बोर्ड करना is very easy because it gets very well integrated into that entire ecosystem. इसी वजह से मेरा यह मानना है कि पावर बीआई में बहुत सारी जॉब फ्यूचर में क्रिएट होने वाली है, अभी हो रही है, फ्यूचर में भी होगी। तो इसीलिए आपको अगर कंफ्यूजन है ना और सॉलिड रीजन नहीं है ना, तो मैं बोलता हूँ पावर बीआई ही सीख लो। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं आई डोंट एग्री, मेरे को टैबलू सीखना है, तो भाई उसके लिए भी मैं रिसोर्स दे रहा हूँ। देखो ये हिंदी में मैंने एक पूरा टैबलू का प्रोजेक्ट का एक सीरीज सेल्स इनसाइट सेम वाला प्रोजेक्ट मैंने हिंदी में टैबलू में बनाया, तो भैया आप वो सीख लो। अब आपका टेक्निकल लर्निंग हो चुका है, ठीक है। हमने बताया कि एवरी वीक में हर रोज क्या करना है, तीन घंटे टेक्निकल और एक घंटा सॉफ्ट स्किल में। तो एक घंटा सॉफ्ट स्किल में आप Linkedin पे कुछ अच्छे इन्फ्लुएंसर जो data analytics में है उनको फॉलो करना चालू करो। जैसे ये हेमानंद अगेन मेरा बिजनेस पार्टनर है, उसको छह साल का यूरोप का एक्सपीरियंस है data analytics मैनेजर का, और वो अभी अपने Linkedin पे, वो अभी उसने जॉब छोड़ दिया, मेरे साथ वो को फाउंडर है मेरी कंपनी में, बट उसकी जो Linkedin की पोस्ट है ना भैया बहुत ही सही होती है। वो अपने जो रियल एक्सपीरियंस जो एजवेल करके कंपनी में काम किया है उसने, मल्टी बिलियन डॉलर कंपनी है, तो वो अपने एक्सपीरियंस सारे शेयर करता है बहुत ईजी लैंग्वेज में कि यार आपको ग्रेट data analyst बनना है ना तो देखो ये ये सब चीज़ें, अब ये सब चीज़ें कोई सिखाता नहीं है, राइट। ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, सॉफ्ट स्किल्स, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो ये आप, आप Linkedin की प्रोफाइल पे जाके, यहाँ पे जाके you know फॉलो बटन आएगा। मैं ऑलरेडी फॉलो कर रहा हूँ तो अनफॉलो आ रहा है। तो अगर फॉलो करोगे तो आपको नोटिफिकेशन आएगा, आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगी। अब आपने Linkedin (Personal) profile पहले वीक में बनाई ना, तो अब क्या करना है इस ती-, इस टाइम पीरियड में आपको Linkedin (Personal) में जो और लोग पोस्ट लिखते हैं ना, उस पे जाके आपको कमेंट करनी है, अच्छी वाली कमेंट। ऐसी कमेंट नहीं कि नाइस पोस्ट, गुड वर्क, वो फालतू की कमेंट है। आपको जैसे अभी हेमानंद ने ये, ये पोस्ट जो किया है, राइट, लेट्स से चलो उसने ये पोस्ट किया अपनी data analyst स्किल का, तो आप इसमें जाके कमेंट में कुछ क्वेश्चन भी पूछ सकते हो कि चलो कैसे बिजनेस बेसिक्स में कैसे करो, या, या तो फिर आपको छठा पॉइंट अगर आपको कोई लग रहा है तो आप वो ऐड कर लो। मतलब कोई भी मीनिंगफुल कमेंट करो। अब कमेंट करने से होता क्या है मैं आपको बताता हूँ। दो फायदे हो गए। एक तो ये होगा आपका दूसरे लोगों के साथ नेटवर्किंग होगा। आपकी अगर अच्छी कमेंट है ना तो दूसरे लोग उसमें कमेंट रिस्पॉन्ड करेंगे, या तो फिर जो ओरिजिनल पोस्ट लिखने वाला है वो कमेंट करेगा। और आप बारी बारी अगर कमेंट कर रहे हो ना तो आपके वो ध्यान में आ जाता है। जैसे मेरी Linkedin (Personal) पोस्ट पे कुछ कुछ लोग कमेंट करते हैं ना, तो अभी I know those people by name, मेरे को पता है कि ये बंदा ये है, तो एक नेटवर्किंग साइकोलॉजिकली हो जाता है। अब वो बंदा मेरे को कनेक्शन रिक्वेस्ट भेजेगा तो मैं एक्सेप्ट करूंगा, मेरे को लगेगा कि ये बंदा अच्छा एंगेज करता है, अच्छी कमेंट राइट करता है, ठीक है। तो अब एक बार कनेक्शन बन गया, उसके बाद में कल को उठ के कोई कंपनी में जॉब आती है, जॉब रेफरल चाहिए, लेट्स से आपका किसी data analyst जो है इंडस्ट्री में काम करता है उसके साथ कनेक्शन हो जाता है, तो उसकी कंपनी में कोई जॉब आई तो आप बोल सकते हो कि भाई मेरा resume लेके मेरे को रिफर कर दे। जॉब में पता है ना आपको रेफरल करके एक चीज होती है, अगर रेफरल मिला तो आपका इंटरव्यू कॉल तो पक्का ही समझो। तो ये फायदा होता है। सेकंड फायदा ये होता है कि लर्निंग और ब्रेनस्टॉर्मिंग अपॉर्चुनिटी होती है कि भाई आप कुछ चीज पे एक्टिवली डिस्कस कर रहे हो तो आपका क्रिटिकल थिंकिंग होता है, आपका ब्रेनस्टॉर्मिंग होता है, तो आपको बहुत अच्छी अच्छी चीजें जानने को मिलती है जो आपकी कॉलेज में आपको ना पता चली हो या तो फिर आपको बुक्स में ना पता चली हो। Linkedin (Personal) ऐसा प्लेटफॉर्म है कि वर्ल्ड के अच्छे अच्छे data analyst के साथ आप नेटवर्क कर रहे हो, आप उनके साथ डिस्कशन कर रहे हो, तो ये एंगेजमेंट इंक्रीज करना बहुत ही जरूरी है। मैं भी आपको बता रहा हूँ, शायद आपको ये इतना मीनिंगफुल नहीं लगेगा, लेकिन विश्वास रखो, मैं आपको बोलता हूँ इससे बहुत ही फायदा होगा। नेक्स्ट जो चीज है, तो वन सेकेंड 3 4 5 की ही बात कर रहे हैं, ठीक है। इस वीक में बी आई टूल के साथ साथ ही ये सब एक्टिविटी करनी है। तो बिजनेस फंडामेंटल ऑफ सॉफ्ट स्किल्स आपको इंप्रूव करनी है। आपको थोड़ा ना बिजनेस डोमेन का नॉलेज होना चाहिए, डेटा एनालिस्ट के लिए ये चीज जरूरी है। अब आपको कुछ कुछ बिजनेस के फंडा है ना यूट्यूब चैनल से आपको सीखने को मिलेंगे। जैसे थिंक स्कूल करके एक बहुत अच्छा चैनल है, उसका ये एक वीडियो है कि भैया अमूल ने इंडिया में लॉकडाउन के दौरान, कोविड लॉकडाउन के दौरान कंपटीशन को कैसे बीट किया, ये एक, एक वीडियो है, राइट। ये देखो थिंक स्कूल का एक दूसरा वीडियो है कि भैया स्टीव जॉब्स ने नाइकी की मार्केटिंग कैंपेन से क्या सीखा। ये बंदा है ना थोड़ा data analytics point of view से बिजनेस कॉन्सेप्ट समझाता है, तो आपको बहुत सारे बिजनेस कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेंगे। At the same time video entertaining है, मतलब अच्छे लगते हैं देखने तो। तो ये तो मतलब फायदा ही फायदा है, राइट, सोने पे सुहागा, आपको मजा भी आ रहा है, आपको कुछ कॉन्सेप्ट सीखने को मिल रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट जब सीखो ना तो नोट पेन लेके बैठो और कुछ नोट्स डाउन अपनी लिखो, एक बुक बनाओ जिसमें आप नोट्स लिख रहे हो, ठीक है। तो ऐसे करके आप ये सब बिजनेस फंडे थोड़े क्लियर कर लो। दूसरी एक बात इंपॉर्टेंट होती है कि बहुत सारी डेटा एनालिस्ट जॉब है ना कंपनी के फाइनेंस डिपार्टमेंट होती है। अब जब फाइनेंस डिपार्टमेंट की बात आती है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है PNL statement, profit and loss statement, ठीक है। वो आपको समझना है और वो आप इन्वेस्टोपीडिया, बहुत सारे रिसोर्सेज में समझ सकते हो, राइट। पीएनएल स्टेटमेंट होता क्या है बेसिकली कि भैया चलो कोई कंपनी है, ठीक है। अब कंपनी में सबसे पहली चीज क्या होती है, रेवेन्यू, कि उसका धंधा कितना हुआ। चलो एक लाख रुपए का धंधा हुआ, ठीक है। अब उसमें उसके एक्सपेंसेस होते हैं, ठीक है। एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस कितने हुए, चलो सेवेंटी थाउजेंड एक्सपेंस हुए, तो क्या आता है प्रॉफिट, इसको बोलते हैं ग्रोस मार्जिन, ठीक है, ग्रोस मार्जिन। तो ग्रोस मार्जिन कितना आ गया है, ये माइनस ये, तो इतना आ गया। अब ग्रोस मार्जिन जो आया उसमें, उसके बाद में आपका मार्केटिंग, मार्केटिंग स्पेंड होता है, बहुत सारी चीजें होती है। मैं तो बहुत सिंपल समझा रहा हूँ, एक्चुअली तो बहुत बहुत ब्रेकडाउन होता है। आ, उसके बाद में आपको टैक्सेस लगे, राइट। चलो भैया गवर्नमेंट कुछ टैक्सेस ले जाएगी, टैक्सेस कितने हैं, टैक्सेस है चलो ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, ओके, चलो इतने मैंने टैक्सेस भर दिए, तो नेट प्रॉफिट कितना आ गया, अच्छा नेट प्रॉफिट इतना आ गया, इसके माइनस ये। ये मैंने एक सिंपल पीएनएल स्टेटमेंट बनाया, एक्चुअल पीएनएल स्टेटमेंट काफी कॉम्प्लेक्स होता है। तो ये सब आपको समझना है, राइट। कंपनी के जो बिजनेस के फंडे है वो आप इन्वेस्टोपीडिया, कुछ कुछ अच्छी यूट्यूब की चैनल भी आपको मिल जाएगी, तो उस पर आप सीख लो। वंस अगेन आपको अगर थोड़े पैसे खर्च करके सीखना है तो मैंने पावर बीआई का कोर्स है ना, मैंने ये वाला, उसमें बहुत ही सिंपल भाषा में, मतलब पांच साल के बच्चे को दिमाग में उतर जाए ना, ऐसा पूरा एक पीएनएल स्टेटमेंट का वीडियो बनाया है जो आप सीख सकते हो। हाँ, ये वाला वीडियो देखो, simplified profit and loss statement. तो कोई हार्डवेयर मैन्युफैक्चरर कंपनी है, वो उसमें वो सब सेल हो रहा है, तो मैंने पूरा ये देखो एकदम सिंपल भाषा में पूरा कि नेट इनवॉइस सेल्स क्या होता है, cost of goods sold, gross gross margin, ये सब पूरा एकदम इंडिविजुअल कंपोनेंट को ब्रेक डाउन करके समझा है, तो वो आप आ, सीख सकते हो।
लेकिन वंस अगेन अगर आपको फ्री में सीखना है तो भी ऑप्शन है। नेक्स्ट चीज है आपको Discord करके एक चीज आती है। मेरे वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन चेक करोगे ना तो आपको एक लिंक मिलेगी जिसमें मैं कोड बेसिक्स का Discord सर्वर है, उसमें जाके आपको अगर कोई प्रॉब्लम डिफिकल्टी हो रही है तो भाई क्वेश्चन पूछो। तो देखो ये मेरा Discord सर्वर है, ठीक है। आपको जैसे पावर बीआई में डिफिकल्टी आ रही है तो यहाँ पे जाके ये लेफ्ट में है ना सारी चैनल्स है, पावर बीआई में डिफिकल्टी आ रही तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछो, पाइथन में आ रही है तो यहाँ पे जाके क्वेश्चन पूछो, ये ये क्लिक कर दो, देखो ये इसको चैनल बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे बीस हजार लोग है बाय द वे, बहुत सारे लोग नॉलेजेबल लोग हैं जो आपको हेल्प करेंगे। तो आपको डिफिकल्टी आती है तो ये Discord अच्छा तरीका है कि आप स्टक हो गए तो बोलो कि भाई यार मेरे को ये एरर आ रहा है यार कोई हेल्प कर दो, तो लोग हेल्प कर देंगे। लेकिन क्वेश्चन पूछने का एक आर्ट होता है। मेरे को बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं,
सर मेरे को ये एरर आ गया, क्या करूँ, प्लीज हेल्प हेल्प हेल्प।
मैं ऐसे लोगों को रिस्पॉन्ड ही नहीं करता। आपको क्वेश्चन कैसे पूछना है कि
मेरे को ये फलाना फलाना दिन का एरर आ गया, मैंने ये सब सारी चीजें ट्राई की लेकिन नहीं हो रहा है रिजॉल्व, तो क्या आप मेरे को ट्रबल शूटिंग टिप्स दे सकते हो?
मतलब रेडीमेड आंसर मत मांगो भाई, आप डायरेक्शन मांगो। देखो मैंने ये मेरी एक Linkedin की पोस्ट की थी, बाय द वे मेरा ये Linkedin है, नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में आ, मैं भी ऐसे बहुत सारी करियर टिप्स वगैरह पोस्ट करता हूँ। इसमें मैं बोलता हूँ कि यार अगर आपको एरर आई है तो आप ऐसा बोलो कि मैं स्टक हो गया हूँ, any tips for further troubleshooting. So you are asking for a direction and not spoon feeding, ठीक है। तो ये सब चीजें ध्यान में रखनी है। अच्छा, अब तीन चार पांच वीक का असाइनमेंट आपका ये है कि आपको अपना जो लर्निंग है वो Linkedin पे शेयर करना। तो मैं बता दूं, देखो आप राइट क्लिक करके इसको ओपन करोगे तो ये भाई साहब ने हमारा जो सेल्स इनसाइट का यूट्यूब का फ्री प्लेलिस्ट करके उन्होंने जो चीज़ें सीखी उसका एक नाइस पोस्ट लिखा कि मैंने ये ये सारी चीज़ें सीखी, इम्प्रूवमेंट्स ये ये सारे किए और एक अच्छा सा प्रेजेंटेशन भी बनाया जिसमें लाइव डैशबोर्ड बेसिकली रिकॉर्ड करके भेजा। अब जब आप Linkedin पोस्ट ऐसी करते हो तो आपका एक तो रिटर्न इंग्लिश कम्युनिकेशन अच्छा होता है। आप आई नो आप हिंदी में वीडियो देख रहे हो, लेकिन जब कंपनी में काम करोगे तो मोस्टली कंपनी में तो अब इंग्लिश वर्ल्ड लैंग्वेज है तो इंग्लिश में ही काम होता है, तो इंग्लिश थोड़ा इम्प्रूव करने से फायदा होता है। तो आप ये लिखो, अगर भूल होती है तो मत घबराओ यार, ग्रामरली वगैरह फिर टूल फ्री के आता है जिसमें ग्रामेटिकल एरर फिक्स हो जाता है। ऐसा मत सोचो कि कौन क्या सोचेगा, आपको तो लर्निंग से मतलब है। तो आप ये अच्छी अच्छी एक पोस्ट लिख दो, एक प्रेजेंटेशन बना दो, और जब पोस्ट करते हो तो देखो ये सारे 84 लोगों ने लाइक किया, तो अब जो 84 के है उनका जो Linkedin फीड है उसमें भी ये दिखेगा।
तो ये हो सकता है कि यार चलो मैंने इसका कमेंट चलो अभी जाके लाइक कर दिया। मेरे नेटवर्क में हंड्रेड थाउज़ेंड लोग हैं, जिसमें एचआर मैनेजर बहुत सारे लोग हैं जो हायरिंग करते हैं। तो उनके ध्यान में आप आ जाओगे, क्योंकि इनके फ़ीड में आपकी पोस्ट दिखेगी। तो ऐसा हुआ है पास में कि अच्छी अगर पोस्ट आपने की है तो एचआर मैनेजर सामने से आपको बोलेगी कि भैया आपको इंटरव्यू देना है हमारी कंपनी में। ओके, ये सब होता है। तो आपको ये पोस्ट करनी है। दूसरा असाइनमेंट है, आपको तीन पब्लिक कंपनी का पीएनएल स्टेटमेंट स्टडी करना है। जैसे चलो, कोई कंपनी इंडिया में है, Tata Motors P and L, ठीक है? तो मनी कंट्रोल वेबसाइट पे पूरा एक पीएनएल स्टेटमेंट है। तो आपको ये स्टेटमेंट देखो, ऐसा स्टेटमेंट होता है, profit and loss, March 22, March 21, right, पूरा ईयर ईयरली स्टेटमेंट है। तो रेवेन्यू इतना है, operating revenue, cost of materials, ये सब क्या है, आपको ये गूगल कर करके ये कोई भी तीन कंपनी, एक टाटा मोटर्स ले लो, एक कोई हेल्थ केयर की कंपनी ले लो, एक फाइनेंस कंपनी ले लो, उसके आप स्टेटमेंट स्टडी करो। तो ये दोनों असाइनमेंट है, ठीक है। आप ये भी कर सकते हो कि मेरे जो Discord सर्वर है ना, उसमें पार्टनर और ग्रुप फाइंडर करके एक चैनल है, देखो ये वाला, यहाँ पे आप ग्रुप स्टडी कर सकते हो। तो आप दो तीन लोगों का ग्रुप बना दो और हर एक वीक में you know Saturday Sunday एक मीटिंग करो और जितना लर्निंग किया है ना वो शेयर करो। तो अब ये पीएनएल स्टेटमेंट का मैंने बोला, तो आप अपने दोस्तों के साथ, अपना जो ग्रुप है उसके साथ शेयर करो कि देखो टाटा मोटर्स का ये पीएनएल स्टेटमेंट है, इसमें ये आइटम है, उसका मतलब ये होता है। तो टुगेदर ब्रेनस्टॉर्मिंग हो जाएगा, you know. Group learning अच्छी चीज़ है क्योंकि आप आप समझ लो आप जिम जा रहे हो, जिम अकेले जाते हो ना तो मज़ा नहीं आता, लेकिन तीन दोस्तों के साथ जाओगे तो मज़ा आएगा। तो ग्रुप लर्निंग का भी फंडा वही है। तो यार ग्रुप बना लो और स्टडी चालू करो और एक दूसरे को अकाउंटेबल करो कि यार ये वीक खत्म हुआ, तूने ये असाइनमेंट क्यों नहीं किया, you know ये असाइनमेंट की कॉपी आपको लेके जाना है और अगर करो तो ऐसा ऐसा चेक मार्क करना है आपको। छठे और सातवें वीक में आपको एसक्यूएल सीखना है। एज ए data analyst जब किसी कंपनी में जाओगे तो आप जिस डेटा पे एनालिसिस कर रहे हो ना, वो रिलेशनल डेटाबेसेस में स्टोर होता है बहुत सारे केसेस में। तो रिलेशनल डेटाबेसेस मतलब ओरेकल, माइक्रोसॉफ्ट सीक्वल सर्वर वगैरह, और उसमें से डेटा अगर आपको पुल करना है ना तो आपको एसक्यूएल की क्वेरी राइट करनी पड़ेगी। तो एसक्यूएल को हो मैं तो सॉल्ट ऑफ डेटा साइंस बोलता हूँ, उसके बिना data science data analytics possible ही नहीं है। तो एसक्यूएल बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है, आपको इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछेगे ही पूछेगे। अब एसक्यूएल बहुत बड़ा टॉपिक है, तो सारे टॉपिक सीखने की जरूरत नहीं है, आप बस इतने सीख लो। यहाँ पे जो मैंने हाईलाइट किया ना इतने।
Okay, basic query, advance query, join, store procedure, function. आपको डेटाबेस क्रिएशन, इंडेक्स, ट्रिगर, ये सारे एडवांस टॉपिक है, जरूरत नहीं है। ये सब है ना डेटा इंजीनियर लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो इसमें टाइम खराब मत करो। लर्निंग रिसोर्सेस में तीन रिसोर्स बताता हूं। एक तो है खान एकेडमी का, ये बहुत अच्छा कोर्स है, फ्री है, तो आप ये कर लो। दूसरा कोर्स है एसक्यूएल का, ये डब्ल्यू थ्री स्कूल का। अगेन पूरा कोर्स मत करो, नहीं तो आपके चार महीने इसमें ही खराब हो जाएंगे। जितने ये टॉपिक बताए हैं सिर्फ ये कोर्स में जाके इतने ही टॉपिक करना है। थर्ड टॉपिक, थर्ड वेबसाइट है एसक्यूएल बोल्ट। ये एसक्यूएल बोल्ट तो ये पूरा लेसन कर दो, ये तो आई थिंक एक दो, दो घंटे में हो जाएगा। ये तो इंटरेक्टिव आप और देखो आपको सिनारियो बताएंगे ये लोग, बाद में आप अपनी क्वेरी यहाँ पे राउट करोगे तो यहाँ पे आपका रिजल्ट आ जाएगा। बहुत अच्छी वेबसाइट है, आई लव इट। तो एसक्यूएल बोल्ट आपको पसंद आएगा। ये है आपका ट्रैक ए। ट्रैक बी में मेरे पास एक एसक्यूएल का कोर्स है जिसमें you know ये वन स्टॉप है। अगर आप ये सिर्फ आठ सौ रुपये का कोर्स है बाय द वे, आपने जो टी शर्ट या जीन्स पहना है ना उससे भी सस्ता है। तो ये कर लोगे तो आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं है, एक्सरसाइज मटेरियल सब कुछ एवरीथिंग इंक्लूडेड। तो आप ये कर लो। और ये कोर्स पे बाय द वे मेरे जो रिव्यू है वो सारे रियल है, ओके। मैंने कुछ ये बना के अपने घर के नहीं रख रखे हैं, ये सारा हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिकेट रिव्यू है। अब सॉफ्ट स्किल में आपको मेरी वेबसाइट codebasics dot I O पे मैं हर महीने resume प्रोजेक्ट चैलेंज रन करता हूँ, जो कि फ्री में है, कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है। तो आप codebasics dot I O पे जाके resume प्रोजेक्ट क्लिक करोगे ना, तो ऐसे ही हर महीने हम क्या करते हैं, एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट और यूनिक डेटा सेट देते हैं। ये डेटा सेट ऐसे होते हैं जो इंटरनेट पे आपको कहीं और नहीं मिलेंगे, बहुत ही यूनिक है। हम, हम हमारे नेटवर्क में बहुत सारे डोमेन एक्सपर्ट है, उसके साथ कंसल्ट करके हम इन हाउस मेरी कंपनी में कुछ टूल्स है उसका यूज करके हम ये डेटा सेट बनाते हैं। और ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट भी बहुत रियल है, ये बहुत ही industry style real problem statement होते हैं। उस पे हम सारा मटेरियल भी, अगर आप क्लिक करोगे ना डाउनलोड, तो सारा मटेरियल, जैसे आप, आप सप्लाई चेन का प्रोजेक्ट कर रहे हो तो सप्लाई चेन के जो फंडे होते हैं ना कि ओटीएफ क्या होता है, ओटी परसेंटेज क्या होता है, सारा ये मटेरियल PDF फाइल में अवेलेबल है। और ये जो डोमेन नॉलेज होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बहुत सारे एनालिस्ट आपको ऐसे मिलेंगे, सप्लाई चेन data analyst, तो सप्लाई चेन data analyst को सप्लाई चेन के बिजनेस कॉन्सेप्ट आने चाहिए। तो ये सब आपको ये सब मटेरियल डाउनलोड करने से आएंगे। और एक बार प्रोजेक्ट आपने किया, उसके बाद में आप उसका एक Linkedin पोस्ट लिखोगे और वो Linkedin का पोस्ट आपको यहाँ पे ऐसा सबमिट करना पड़ता है। और जो भी विनर होता है उसको हम प्राइजेस वगैरह भी देते हैं, ठीक है। पार्टिसिपेट करना टोटली फ्री है। तो आप एटलीस्ट एक चैलेंज में पार्टिसिपेट करो, ठीक है। तो ये है आपका सॉफ्ट स्किल का, ये बाय द वे ये असाइनमेंट भी है, आपको ये पार्टिसिपेट करना है और आपको उसकी एक Linkedin पोस्ट दिखनी है। देखो ये एक Linkedin पोस्ट मैं दिखाता हूँ, आशीष की है।
जिसमें आप बताओ कि आपने प्रोजेक्ट में क्या किया। आप मान लो कि ये प्रोजेक्ट को आप प्रेजेंट कर रहे हो अपने मैनेजर्स या अपने अपने जो स्टेक होल्डर होते हैं ना कंपनी में, उसको प्रेजेंट कर रहे हो। ऐसा एक Linkedin का पोस्ट आप बनाओ और लिखो। तो ये बनाने से क्या होगा कि वंस अगेन आपका रिटर्न इंग्लिश थोड़ा इंप्रूव होगा, आपका जो प्रेजेंटेशन स्किल है वो भी इंप्रूव होगा। देखो जैसे आशीष ने पूरा देखो कितना सही इस बंदे ने प्रेजेंटेशन बनाया है, माय गॉड वेरी इंप्रेसिव, ठीक है। और by the way Ashish non technical background से आता है ये पर्सन, और उसने ऐसे ही ऑनलाइन सीख सीख के सब किया है। तो ये आशीष का स्टोरी काफ़ी इंस्पिरेशनल है। तो ऐसे एक पोस्ट बना लो, और ये पोस्ट बनाने से फ़ायदा ये होगा कि एक तो आप जब देखो मैंने लाइक किया था टू सिक्सटी एट जब लाइक करता है ना लोग तो उनके फीड में जाएगा, बहुत सारे लोगों को आपकी टैलेंट पता चलेगी। ये एक टैलेंट शोकेस है, समझ लो आप अपनी टैलेंट दिखा रहे हो वर्ल्ड को, तो वर्ल्ड में बहुत सारे लोग जो हायर कर रहे हैं ना वो आपको रीच आउट करेंगे कि भैया तू अच्छा है, तेरा मेरे को ये डैशबोर्ड अच्छा लगा, चलो जॉब है आजा मेरी कंपनी में। आ, दूसरा ये फायदा होता है कि मेरे खुद के नेटवर्क में बहुत सारे लोग हायर करते हैं, बहुत सारी कंपनीज है मेरे कांटेक्ट में जो हायर करती है, तो मैं जो resume प्रोजेक्ट में जो अच्छी अच्छी प्रोफाइल है होती है उसको उस कंपनी वालों को भेजता हूँ। तो ऐसा होता है कि जो टॉप टेन टॉप ट्वेंटी लोग होते हैं उनको तो डायरेक्टली एचआर के कॉल आते हैं इंटरव्यू के लिए। ऑन टॉप ऑफ दैट मैं ऐसी Linkedin की पोस्ट भी राइट करता हूँ कि भैया देखो मेरी पोस्ट में देखो ये दस लोग हैं, इन लोगों ने अच्छा किया था, तो मैंने Linkedin का एक पोस्ट लिख दिया। अब वंस अगेन मेरे नेटवर्क में बहुत सारे लोग हैं, लाख लाख लोग मेरे, देखो मेरे नेटवर्क में कितने लोग हैं, हाँ अभी एक लाख दस हज़ार फॉलोअर है और थर्टी थाउजेंड मेरे पर्सनल नेटवर्क में है, ठीक है। तो ये सब लोगों को आपकी टैलेंट का पता चलेगा और आपको इंटरव्यू में हेल्प हो सकती है। वीक आठ नौ दस में पाइथन और पांडा सीखना है। पाइथन ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो डेटा साइंस वर्ल्ड को रूल करती है। अब रियलिटी ये है कि बहुत सारी डेटा एनालिस्ट जॉब में कोई प्रोग्रामिंग की जरूरत होती भी नहीं है, ओके। तो ये मैं ऐसी जॉब्स की बात कर रहा हूँ जिसमें थोड़ा बहुत ये लोग पाइथन का प्रोग्रामिंग मांगते हैं, ठीक है। बाकी काफ़ी सारी जॉब में कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की ज़रूरत नहीं होती है। अब पाइथन अगर आप सीखना चालू करते हो तो इतने कॉन्सेप्ट सीखने, पूरा पाइथन मतलब आपको उसमें पीएचडी नहीं करनी है। पाइथन में पीएचडी करने जाओगे ना तो आपके पाँच साल निकल जाएंगे इसमें। जितना सीखना है ना उतना ही सीखो, इतना ही सीखो, ज़्यादा सीखने की ज़रूरत नहीं है। अब लर्निंग ट्रैक में अगेन ट्रैक ए जो फ्री ट्रैक है उसमें मेरी अपनी चैनल है हिंदी की, आप, आप ऐसा लिखो यूट्यूब में codebasics hindi Python playlist, तो मेरा प्लेलिस्ट आ जाएगा। इसमें फर्स्ट आई थिंक मैं बोलूँ नौ, नौ ही ट्यूटोरियल काफ़ी, नौ दस ग्यारह, एक मिनट में बता देता हूँ आपको।
अच्छा ओके ठीक है, ये सारे सोलह ज़रूरत है। मेरा इंग्लिश का है उसमें फोर्टी वन ट्यूटोरियल्स है, तो उसमें जरूरत नहीं, लेकिन हिंदी में सोलह ही है, आपको जितना चाहिए उतना ही मैंने अपलोड किया है। ये सारे ट्यूटोरियल में एक फ़ायदा क्या है कि मैंने एक्सरसाइज भी दी है, तो मैं कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, बाद में आप लोग कोड लिखते हो, कोड लिखने के बाद आपको एक्सरसाइज भी देता हूँ। तो देखो यहाँ पे एक्सरसाइज है, तो आप यार एक्सरसाइज कर लो, एक्सरसाइज के सॉल्यूशन की भी लिंक दी है, सब कुछ तो दिया है यार, और क्या मांगोगे, ठीक है। तो ये पाइथन के आप थोड़े बहुत फंडे क्लियर कर लो। अगर आपको थोड़ा स्पीड में जाना है और थोड़ी प्रोफेशनल हेल्प चाहिए तो पाइथन में भी मेरा एक कोर्स है, आठ सौ रुपये का कोर्स है यार, बहुत ही सस्ता है। मैंने बोला ना आपकी टी शर्ट और जीन्स का जो खर्चा है उससे भी शायद कम है। तो ये कोर्स में इसमें क्या होता है यार, कोई एड वेड नहीं आती है, प्लस जो यूट्यूब के कंपेयर में ये ऑलवेज, क्योंकि पेड कोर्स है वो बेटर ही रहता है, इसमें एंड टू एंड प्रोजेक्ट्स होते हैं, बहुत सारे फायदे हैं। तो अगर आप आठ सौ रुपये है आपके पास अफोर्ड कर सकते हो तो ये कोर्स कर लो, अगर नहीं है तो कोई टेंशन नहीं है, फ्री के रिसोर्स भी दिए हुए हैं। पाइथन सीखने के बाद आपको पांडास में मूव करना है। पांडास में वंस अगेन इतने ही टॉपिक करने हैं। मेरा एक प्लेलिस्ट है यूट्यूब पे, आप अगर जाओगे उसमें फर्स्ट नाइन वीडियो देख लो, बस नाइन वीडियो, उससे ज़्यादा नहीं, आपको बहुत टाइम नहीं जाएगा उसमें। और बाद में पांडास को आप प्रैक्टिस करने के लिए केगल करके एक वेबसाइट है जिसमें बहुत सारे डेटा सेट है, देखो यहाँ सारे इतने सारे भर भर के डेटा सेट दिए हैं, और उसमें बहुत सारी नोटबुक्स भी होती है, जुपिटर नोटबुक्स, जिसमें पाइथन का कोड होता है, जिसमें पांडास यूज करते ही ये लोग। तो वो सब आप देखोगे ना तो आपको थोड़ी बहुत पांडास की प्रैक्टिस हो जाएगी। अब आपको थोड़ी बहुत प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्किल भी सीखनी है, सिर्फ टूल सीखने से कुछ नहीं होगा, मैंने पहले बताया राइट। तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में आजकल कंपनीज जो है ना वो एजाइल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट करती है, और एजाइल में दो टाइप के प्रोजेक्ट होते हैं, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट होती है राइट, स्क्रम और कानबान। आप कोई भी कंपनी में जाओगे आजकल दे यूज स्क्रम और कानबान, और दो, ये दोनों है ना उसको कॉमन एक टर्म है, इसको बोलते हैं एजाइल डेवलपमेंट। स्क्रम के अंदर ये एक बहुत अच्छा वेबसाइट है, उसमें आई थिंक ये एक घंटे पंद्रह मिनट का एक कोर्स है, फ्री, फ्री के वीडियो है, मतलब ये क्लिक करो वीडियो देख लो, ऐड भी नहीं आता है, तो ये वीडियो देख लो ध्यान से, ठीक है, तो आपको स्क्रम का आइडिया आ जाएगा। कानबान करना है तो कानबान का मैंने एक ये वीडियो लिंक किया है, तो ये वीडियो देख लो तो आइडिया आ जाएगा। कानबान बाय द वे बहुत सिंपल है, देखो मैं, मैं जीरा करके एक टूल यूज करते हैं। कानबान में होता क्या है कि ऐसे टू डू आइटम्स होती है, आपको क्या क्या करना है, तो to do, to do item right, आपके घर में पंखा लगाना है, पेंटिंग करना है, हजार चीजें करनी है राइट, आपको मर्सिडीज भी बाय करनी है, लेकिन ये सारा लिस्ट में सारी तो प्रायोरिटाइज नहीं होती है, तो पंखा पहले ठीक कर दो भाई, बाद में मर्सिडीज बाय करना। तो जो पंखा ठीक करने वाला जो टिकट है ना उसको आप ऐसे करके ऐसे इन प्रोग्रेस डालते हो, वो आपका इंपॉर्टेंट है।
वो हो जाता है, पंखा ठीक हो गया, चलो चालू हो गया, हवा आ रही है, तो हवा आने के लिए आपको टेस्ट फेज में मूव करना पड़ेगा। और बाद में हाँ हवा आ रही है, सब कुछ स्विच विच ठीक है, तो ये हो गया डन। तो ऐसा है जो ये सारे जो है, ये मेरे एसक्यूएल का जो कोर्स है उसका एक ये मैंने उसमें बनाया था जीरा वगैरह, क्योंकि उस कोर्स में मैंने ये सब भी समझाया कि एग्जैक्टली क्या कैसे चीज़ें काम चलती करती है, स्टोरी पॉइंट ये सब। तो ये है कानवान, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और इसके लिए जो टूल्स है ना, जीरा, नोशन, ऐसे बहुत सारे टूल्स है। जीरा बहुत पॉपुलर बाय द वे, तो थोड़े बहुत उसके फंडे सीख लो। उसके बाद असाइनमेंट में आपको एक और रिज्यूमे प्रोजेक्ट चैलेंज में पार्टिसिपेट करना है। हमने जो रिज्यूमे प्रोजेक्ट चैलेंज जो ये अभी एवरी मंथ हम करने वाले बाय द वे, अभी तीन है एक्टिव एवरी मंथ, और ये तीनों की तीनों बी आई टूल की है, लेकिन B I tool and Excel, लेकिन फ्यूचर में एसक्यूएल पाइथन सब लाने वाले हैं हम। तो ऐसे पार्टिसिपेट कर लो उसमें। और उसके बाद में एक Linkedin पोस्ट बनाओ, लेकिन इस बार उस पोस्ट में आप अपना ऑडियो डालो। आप Linkedin पोस्ट में एक ऑडियो रिकॉर्ड करो प्रेजेंटेशन के साथ, जैसे कि आप वो प्रोजेक्ट अपने स्टेक होल्डर या अपने मैनेजर को समझा रहे हो, या तो फिर इंटरव्यू में किसी को समझा रहे हो, उस टाइप का एक ऑडियो डाल के प्रैक्टिस कर लो, तो आपका ऑडियो जो इंग्लिश ऑडियो जो बोलने की स्किल थोड़ी इंप्रूव हो जाएगी। और घबराओ मत यार, को, कोई कौन क्या सोचेगा, क्या फर्क पड़ता है कोई कौन क्या सोचेगा, आपका करियर प्रोग्रेस हो रहा है वो मैटर करता है ना। Discord पे आप उसके बाद में थोड़ा हेल्प करना चालू करो। अब आप बोलोगे यार मेरे को तो कुछ पता नहीं, मैं कैसे हेल्प करूंगा। अरे ऐसा नहीं होता यार, आप कुछ भी कुछ भी चीज में हेल्प कर सकते हो। कोई बंदा क्वेश्चन पूछता है कि मैं पांडास कहाँ से सीखूं, तो वो तो बता सकते हो ना कि भैया ये प्लेलिस्ट जाके देख ले। आपको कहा मैंने बोला कि आप प्लेलिस्ट बनाओ या तो फिर आप पांडास सिखाओ, बोलो कि पांडास के लिए ये सीख ले, ये सीख ले, मैंने ये सीखा, मेरे को अच्छा लगा, इतना तो कर सकते हो ना। तो जब आप लोगों को हेल्प करते हो तो उसका बहुत फायदा होता है। मैं मेरी कंपनी में यहाँ पे ब्लूमबर्ग न्यूयॉर्क में काम करता था, तो ऐसे इंटरनल हमारा Discord सर्वर था जिसमें मैं लोगों को हेल्प करता था। कई बार मेरे को क्वेश्चन का आंसर नहीं पता था ना, तो भी मैं खुद टाइम स्पेंड करके लोगों को हेल्प करता था, तो उसकी वजह से मेरा नेटवर्किंग बहुत अच्छा होता था। प्लस अगर किसी बंदे को मैं इसकी एरर आ रही है, मैं हेल्प कर रहा हूँ, तो मेरा भी नॉलेज बढ़ रहा है ना। तो जब आप किसी को एक लड्डू देते हो तो यूनिवर्स आपको पांच लड्डू रिटर्न में देता है। वो आपको दिखता नहीं है, आपको लगा मैंने इसका हेल्प किया, उसने पैसे तो पे नहीं किए, और भाई वो रिटर्न में आ जाता है, आपको पता नहीं चलता। तो बहुत दिमाग मत लगाओ, हर रोज आधा घंटा किसी को हेल्प करो, ऐसे सेल्फलेस। बाद में देखना, मैं आपको गारंटी देता हूं छह महीने साल में आपको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा।
सारी स्किल्स सीख ली, अब टाइम आता है resume और interview preparation करने का। तो लास्ट दो वीक जो है आपके तीन महीने के टाइम ड्यूरेशन में, उसमें आप ये सब करोगे। Resumes actually to be honest वो थोड़े डाई हो रहे हैं और आजकल है ना ऑनलाइन प्रेजेंस ज़्यादा मैटर करती है। इसलिए मैं आपको LinkedIn का बोल रहा हूँ कि LinkedIn पे हर रोज आपको मिनिमम आधा घंटा एक घंटा गुजारना है। आधा घंटा तो गुजारो ही LinkedIn पे। Instagram वगैरह पे है ना, टिकटॉक पे टाइम पास मत करो। बेटर है कि LinkedIn पे टाइम आपका स्पेंड करो तो कुछ करियर में फ़ायदा हो जाएगा। मैंने एक वीडियो किया था जिसमें सारी resume टिप्स वगैरह मैंने दी है। मैंने खुद पंद्रह साल इंटरव्यूज किए हैं। मैं एनवीडिया में था तो इंडिया में मैंने आईआईटी में भी जाता था इंटरव्यू करने के लिए। ब्लूमबर्ग में यहाँ पे मैंने बहुत साल किए इंटरव्यू, मेरी अपनी कंपनी में मैं करता हूँ। ये जो है हेमानंद, उसने भी जब ये यूरोप में यूके में काम करता था उसने भी बहुत सारे इंटरव्यू किए हैं। तो मेरे को हेमानंद को इंटरव्यू करने का बहुत सारा एक्सपीरियंस है। उसके बेसिस पे मैंने एक वीडियो बनाया था कि भैया आपका resume कैसा होना चाहिए, क्योंकि हम लोग जब resume देखते थे ना तो कुछ कुछ resume से देखते ही वो रिजेक्ट कर देते थे। तो आपको क्या क्या नहीं करना है, क्या क्या करना है। जैसे आपको प्रोजेक्ट जब मेंशन करते हो आपके resume जो प्रोजेक्ट होता है ना, उसमें आपको स्टार मेथड यूज करनी है कि सिचुएशन, टास्क, एक्शन, रिजल्ट, उस टाइप का। तो सारी टिप्स यहाँ पे डिस्कस की है। हमने resume के टेम्पलेट भी दिए हैं, तो अगर आप ये लिंक पे क्लिक करोगे ना तो देखो फ्रेशर का resume, एक्सपीरियंस का resume, चलो भैया आपका फ्रेशर का resume है, ठीक है, डबल क्लिक कर लो, देखो ये डाउनलोड कर दो, बाद में आप उसमें इसी resume में अपना डेटा भर लो, आपका resume हो गया। उसके अलावा interview preparation जब आती है तो चलो मान लो आपने प्रिपरेशन कर दिया स्किल्स का, resume भी बना दिया। अब इंटरव्यू के प्रिपरेशन के लिए जनरली एसक्यूएल के क्वेश्चन तो पूछते ही पूछते ही ये लोग, तो उसके लिए यार एक डेटा लेमूर करके वेबसाइट है जिसमें बड़ी बड़ी कंपनी, जैसे LinkedIn में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, एसक्यूएल का क्वेश्चन है, तो ये वेबसाइट में आप यहीं पे क्वेरी रन करके आप उसका आउटपुट वगैरह देख सकते हो। देखो यहाँ पे भी आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। और ये सारे बड़े बड़े कंपनी में जो क्वेश्चन पूछा है ना वो है, और उसमें जो सॉल्यूशन वगैरह अगर आप लॉगिन करने पड़े, लॉगिन के बाद आप सॉल्यूशन डिस्कशन सब देख सकते हो, सब कुछ फ्री है बाय द वे. दूसरी एक अच्छी यूट्यूब चैनल है तौफिक, you know ये तौफिक जो है वो एसक्यूएल के, देखो ये SQL interview query for data analyst, बहुत सारे एसक्यूएल के इंटरव्यू क्वेश्चन के वीडियो बनाते हैं। ये तौफिक बहुत अच्छा समझाते हैं यार, मेरी उनसे बात हुई थी दो तीन बार, आ, ये बहुत अच्छा समझाते हैं। तो ये वीडियो देख के आप वो इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर सकते हो। और पावर बीआई और जो दूसरी टेक्नोलॉजी के लिए हम लोग प्लेलिस्ट लाने वाले हैं चैनल पे, तो मेरी चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए यार और नोटिफिकेशन आइकॉन ऑन कर दीजिए, तो जब भी ये वीडियो आता है तो आपको पता चले।
जब आप जॉब के लिए अप्लाई करते हो तो मोस्ट ऑफ द पीपल क्या भूल करते हैं, राइट, कि वो लोग कोई भी Linkedin जॉब पोस्टिंग होगी या तो फिर कंपनी की वेबसाइट पे जाके resume डाल देंगे। अब resume डालते हैं ना तो ऐसा लगता है कि ब्लैक होल में चला गया, कोई रिस्पॉन्स आता ही नहीं है। तो इसलिए आपको थोड़ी अलग टेक्निक यूज करनी है, जैसे cold emailing. Cold emailing technique का पूरा हमने इस वीडियो में डिस्कस किया है निक सिंह के साथ। ये निक बाय द वे Facebook में भी डेटा साइंटिस्ट, Facebook बड़ी बड़ी कंपनी में इन्होंने काम किया है, गूगल में भी काम किया है। तो इन्होंने कोल्ड ईमेल लिंक का यूज करके ये इंटरव्यू को लाते थे। तो उन्होंने जो कोल्ड ईमेल किया था उसके उन्होंने पूरा ईमेल का स्क्रीनशॉट भी दिया हुआ है इस वीडियो में। तो सारी टिप्स वगैरह डिस्कस की है, तो ये ध्यान से थोड़ा देख लो तो आपको पता चल जाएगा कि कोल्ड ईमेलिंग होती क्या है चीज़। दूसरा, आप जो आपने Linkedin में नेटवर्क अभी तक बना दिया होगा थोड़ा, राइट, जब आप तीसरे महीने में आते हो तो, तो आपका वो नेटवर्क का यूज करके आप रेफरल ला सकते हो कि आपके नेटवर्क में कुछ लोग, चलो data analyst कोई है एक्सेंचर में बैंगलोर में काम कर रहा है, तो आप उसको अच्छा वाला मैसेज दोगे कि भाई मैं देख जॉब ढूंढ रहा हूँ और तुम तो काम करते हो वहाँ पे, कुछ है ओपनिंग तो मेरा जॉब रेफरल दे दे। तो आप उसके रेफरल के थ्रू जाएगा ना तो आपका इंटरव्यू कॉल तो पक्का ही हो जाएगा। चलो ठीक है, अब असाइनमेंट के लिए, असाइनमेंट के लिए आपको एक और resume प्रोजेक्ट चैलेंज में काम करना है, ठीक है। तो कोड बेसिक्स डॉट आई ओ पे आ, पहले दो काम कर दिया तो ये तीसरा हो गया आपको, तो ये तीसरी चैलेंज पे आपने काम कर दिया। और उसके बाद में आपको एक पोस्ट बनानी है जिसमें आपको, मैंने ये सैंपल पोस्ट की है बाय द वे ली है, उस पोस्ट में आपको वीडियो प्रेजेंटेशन डालना है। देखो ये नवीन है, नवीन ने ये अच्छा सा वीडियो प्रेजेंट डाला है, ठीक है। और वो वीडियो प्रेजेंटेशन में पूरा उसने डैशबोर्ड क्या बनाया वो सब प्रेजेंट किया, अपने आप से रिकॉर्ड किया, आपके फ़ोन से रिकॉर्ड करना है ना आपको। और डोंट वरी कि क्या कैसा दिखेगा कैमरा में, कहीं कभी तो चालू करना है ना, तो आज चालू करो, कल चालू करने से बजाय। तो मैं नवीन की पोस्ट देखता था और मैं और हेमानंद उसके काम से काफ़ी इंप्रेस हुए, तो हमने नवीन को हायर कर दिया अपनी कंपनी में, एटलिक टेक्नोलॉजीज में, कोड बेसिक्स में एज अ data analyst उसको जॉब मिल गई। आपको जान के हैरानी होगी कि हमने इसका इंटरव्यू भी नहीं लिया, फॉर्मली फ़ोन पे ही थोड़ी ऐसी फॉर्मल इनफॉर्मल जो बात होती है वो ही कर ली, लेकिन जो फॉर्मल टेक्निकल इंटरव्यू है ना हमने उसका किया ही नहीं। इसी तरीके से हमने तीन और चार, तीन या चार दूसरे एनालिस्ट को भी हायर किया विदाउट इंटरव्यू, क्योंकि ये लोग जब इंटरव्यू में अपनी resume चैलेंज में पार्टिसिपेट करते थे तो उनके डैशबोर्ड हम देखते थे, तो डैशबोर्ड काफ़ी सही बनाया इन लोगों ने, तो उससे उनकी टैलेंट का पता चल गया। और उसके बाद में जब अब ये वीडियो प्रेजेंटेशन नवीन कर रहा है, मैं देखता हूँ तो उसका इंग्लिश कैसा है, you know presentation skills कैसी है, लोगों को कन्विंस कैसे करता है, वो सब पता चलता है। तो ये फ़ायदा है। अब नवीन का आप देखो कि उसके कुछ छः हज़ार फॉलोअर है। अब कोई भी रिक्रूटर उसकी प्रोफ़ाइल देगा तो उसको लगेगा कि यार ये बंदे में कुछ दम है, क्योंकि आप छः हज़ार फॉलोअर जब लाते हो तो आप में कुछ तो होना चाहिए, ऐसे तो लोग आपको फॉलो नहीं करेंगे। तो परसुएशन स्किल एक आती है, तो परसुएशन स्किल है आप में, ठीक है। तो ये कर लो और Discord सर्वर में अपना पार्टिसिपेशन जारी रहो। तो ये होगा इलेवन ट्वेल्व और ये है असाइनमेंट। मेक श्योर आप असाइनमेंट को करो काम और जैसे ही काम करो उस पर चेक मार्क कर देना। अब आप जब तीन महीने स्टडी करते हो तो इफेक्टिव लर्निंग के लिए एक टिप याद रखो कि आपको अपना जो टाइम है वो कम टाइम इनपुट में स्पेंड करना है। इनपुट का मतलब क्या हुआ कि आप कोई वीडियो देख रहे हो, राइट? तो आप ऐसा मत करो कि चलो पाइथन का क्लास का एक वीडियो देख लिया, बाद में दूसरा वीडियो देखना, बाद में इंटरनेट पे जाके दूसरे तीन आर्टिकल पढ़ लिए। इसको बोलते हैं ट्यूटोरियल हेल। आजकल ये कॉमन प्रॉब्लम हो चुका है कि लोग हाँ पाइथन का क्लास का वीडियो देख लिया, बाद में दूसरी चैनल का वो thumbnail आता है ना तो क्लिक करने की इच्छा हो जाती है। तो अभी कुछ प्रैक्टिस तो किया नहीं और आपने दो घंटे बस वीडियो देखने में स्पेंड किए, ये तो वेस्ट ऑफ टाइम है। आप सिर्फ एक ही वीडियो देखो, बाद में आप कंप्यूटर को पॉज कर दो, सब डिस्ट्रैक्शन, मोबाइल फोन है ना उसको साइलेंट करके दूर रख दो, पचास फुट दूर, और जो पढ़ा वो सोचो दिमाग में, काम माइंड से, उसको बोलता है डाइजेस्ट करना। और अपने थॉट्स को organise, organise the thoughts in your brain so that you can understand what you learned. उसके बाद में आपको कोड लिखना है, इंप्लीमेंट करना है, ठीक है। तो मैंने वही लिखा है, देखो, spend less time in consuming information, more time in digesting, implementing in sharing. तो इंप्लीमेंटिंग का मतलब आप कोड लिखो, और तीसरा आप शेयर करो, आपने जो भी सीखा है अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो, या तो फिर Discord में जाके किसको हेल्प करो। आपको लगता है कि आप दूसरे को हेल्प कर रहे हो, एक्चुअली जब दूसरे को हेल्प करते हो आपको खुद को उससे ज्यादा हेल्प मिलती है, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट में आप किसी बंदे को सिखा रहे हो ना वो आपके ब्रेन में ज्यादा सॉलिड हो जाता है। तो ये बहुत ही अच्छी टिप है, याद रखनी है आपको। दूसरा कॉन्सेप्ट है ग्रुप लर्निंग, जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि मेरे सर्वर में जाके, Discord सर्वर में पार्टनर एंड ग्रुप फाइंडर है, आप बोलो कि यार 2023 में मेरा रेजोल्यूशन है, मेरे को डेटा एनालिस्ट का सीखना है, को, किसी को ग्रुप बनाना है मेरे साथ, आ जाओ। और ग्रुप बनाने के बाद आपको हर एक वीक में कॉल रखना है, जूम का कॉल रखो और बोलो कि कितना भाई तूने प्रोग्रेस किया, एक दूसरे को पूछो क्यों नहीं प्रोग्रेस हुआ। तो ये है ग्रुप लर्निंग। उसके बाद में ये थोड़ी इंस्पिरेशनल स्टोरीज मैंने शेयर की है कि आप, आप ऐसा करो कि codebasics करियर ट्रांजिशन अगर आप लिखोगे ना यूट्यूब में तो एक प्लेलिस्ट आ जाएगा जिसमें मैंने सारी करियर ट्रांजिशन की स्टोरी लिखी है। जैसे ये भाई साहब है बीकॉम थे, अब बीकॉम से data analyst बन चुके हैं, ये एक्सेंचर में काम कर रहे हैं हितेश, ठीक है। तो उसकी, उसने कैसे किया वो सारा वीडियो में लिखा हुआ है। मैं दूसरा भी एक वीडियो करने वाला हूँ, दूसरा भी एक बीकॉम बंदा है जिसने अभी वो data analyst है। ये देखो mechanical engineer to data analyst transition, ऐसा बहुत सारे वीडियो है। ये भाई साहब देखो लॉयर थे, अब सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गए। तो ये थोड़े वीडियो देख लो इंस्पिरेशन और टिप के लिए, ठीक है। तो बस इतना ही था। मैं आपको ऑल द बेस्ट विश करता हूँ। Once again data analyst job के लिए कोई कोडिंग बैकग्राउंड या तो फिर कोई कंप्यूटर साइंस डिग्री की ज़रूरत नहीं है। लोग अलग अलग फील्ड में से आके data analyst बन जाते हैं और ये आईटी फील्ड में आने का बहुत अच्छा तरीका है क्योंकि उसमें इतना हैवी कोडिंग नहीं होता है। चलो थोड़ा बहुत पाइथन अगर होगा, बाय द वे सारी जॉब में पाइथन नहीं होता, मैंने बताया राइट, कुछ कुछ data analyst जॉब में पाइथन होता है, लेकिन वो भी बहुत ईजी है यार, बच्चों का खेल। तो आप ये Roadmap को फॉलो करो और मेरे को बताओ आपको हेल्प हो रही है कि नहीं। नीचे वीडियो कमेंट में अगर आप रिजोल्यूशन लेने वाले हो न्यू ईयर में तो कमेंट करो कि हाँ मैंने रिजोल्यूशन दिया है और मैं सीखूंगा और मैं हर दो वीक में अपडेट करूंगा। तो हर तो वो सारी कमेंट्स आप नीचे वीडियो में डालो ताकि मेरे को पता चले कि आपने ये रिजोल्यूशन लिया है कि आप डेडिकेटेडली इसका स्टडी करने वाले हो। I wish you all the best. आपको वीडियो पसंद आया तो थोड़ा लाइक का बटन क्लिक कर दीजिए यार, आपको एक सेकंड जाएगा, मैंने इतनी मेहनत करके बनाया है। आपके थोड़े फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिएगा और चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब भी कर दो यार, तो हमारा भी चैनल का थोड़ा ग्रोथ हो सके। Alright, I wish you all the best.